Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Number System के प्रश्नों की, घात वाले प्रश्न देखेंगे दोस्तों आज की वीडियो में। ठीक है दोस्तों, कितनी भी घात हो और किसी से भी डिवाइड करने के लिए पूछा जाए आप उसे चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपका, दो की पावर कितनी दी हुई है आपको, बाईस दी गई है और इसे नौ से विभाजित करने के लिए बोला है, मतलब नौ से इसमें भाग देना है तो शेषफल क्या बचेगा। ठीक है दोस्तों, देखिए आपको इसमें एक बात याद रखनी है, यहाँ आप देखेंगे पावर क्या दे रखी है, सम पावर दे रखी है। ठीक है, जब आपकी पावर सम दी जाएगी तो आपको पावर दो लेनी है, चार लेनी है, छः लेनी है, इस तरह से लेनी है। और जब पावर आपकी विषम दी जाएगी, जब पावर आपकी विषम दी जाएगी तो आपको एक लेना है, तीन लेना है, पाँच लेना है, इस तरह से विषम पावर लेंगे। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन में यदि समझ में नहीं आएगा तो अगले क्वेश्चन में डाउट क्लियर हो जाएगा। देखिए कैसे, दो की पावर बाईस दे रखी है, मतलब सम दे रखी है, तो दो की पावर हम क्या लेंगे दोस्तों, दो की पावर लेंगे हम दो। ठीक है, किससे डिवाइड करने के लिए बोला है, नौ से डिवाइड करने के लिए बोला है। ठीक है, दो की पावर कितना होता है, चार होता है, नौ से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा, नहीं होगा, इसलिए हम क्या करेंगे, दो की पावर चार लेंगे। ठीक है, पहले दो से चेक करके देखेंगे, नहीं जाएगा तो फिर चार से, तब भी नहीं जा पाएगा तो छः से। दो की पावर हमने चार ले ली, डिवाइड कितने से करना है दोस्तों, नौ से करना है। और देखिए दो की पावर चार कितना होता है, दो की पावर चार होता है दोस्तों, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, दो की पावर चार कितना होता है, सोलह। नौ से इसमें डिवाइड करना है तो नौ एक कम नौ कट जाएगा, बचेगा कितना, सात बचेगा। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। आपको करना क्या रहेगा, जब सम पावर दी जाएगी तो दो से स्टार्ट करेंगे, पहले दो पावर रखेंगे उसकी, दो से नहीं कटेगा तो फिर चार रख के देखेंगे, तब भी नहीं कटेगा तो छः रख के देखेंगे। ऐसी जब पावर विषम दी जाएगी तो पहले एक पावर रख के देखेंगे, नहीं कटेगा तो फिर तीन पावर रख के देखेंगे। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन में यदि कोई डाउट रह गया तो अगले क्वेश्चन में और क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए पैंतीस की पावर यहाँ पर सैंतीस दी गई है और नौ से विभाजित करना है और शेषफल क्या बचेगा। ठीक है, पैंतीस की पावर कितनी है दोस्तों, यहाँ पर सैंतीस है। पावर आप देखेंगे क्या दे रखा है, विषम दे रखा है। ठीक है, विषम दे रखा है, तो देखिए क्या करेंगे, विषम जब दे रखा होगा तो क्या करना है, एक लेना है या फिर तीन लेना है। ठीक है दोस्तों, तीन से भी नहीं कटेगा तो आगे पाँच चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, आप देखिए डिवाइड कितने से करना है, नौ से, तो पैंतीस की पावर कितना लेंगे, एक लेंगे तो पैंतीस ही रहेगा। कितना रहेगा, पैंतीस की पावर एक, पैंतीस ही रहेगा। नौ से डिवाइड करेंगे कितनी बारी कट जाएगा, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तक कट गया। कितना बचेगा दोस्तों, आठ बचेगा शेष, आठ क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि शेषफल पूछा गया है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट है तो आगे देखेंगे, उसमें और क्लियर हो जाएगा।
यहाँ पर देखिए 143 की पावर 321 है, 143 की पावर 321 है, बहुत बड़ी पावर दे दी है और 5 से विभाजित करना है तो शेषफल क्या बचेगा। ठीक है दोस्तों, पावर क्या है दोस्तों आपकी विषम है, ठीक है, विषम पावर है तो क्या लेंगे, एक लेंगे, तीन लेंगे। ठीक है, तो 143 की पावर एक लेंगे तो कितना रहेगा, 143 ही रहेगा। डिवाइड कितने से करना है दोस्तों, 5 से करना है, तो शेषफल क्या बचेगा, तो करके देख लेते हैं। 5 से कितनी बारी कटेगा, पाँच दूनी दस कट जाएगा, चार बचेगा, तैंतालीस हो जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस तक कट जाएगा, तो शेष कितना बचेगा दोस्तों आपका, तीन आपका शेष बचेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो दोस्तों कितनी भी संख्या दी जाए, कितनी भी उसकी पावर दी जाए, आपको डिवाइड करने के लिए दिया जाएगा तो बिल्कुल भी परेशान मत होना। आप इस तरह के सवालों को एक से दो सेकंड में ही सॉल्व कर देंगे, माइंड में ही सॉल्व कर देंगे। ये छोटे प्रश्न लगते हैं, जब एग्जाम में आ जाते हैं तो समझ में नहीं आता है कैसे करें। जिसकी प्रैक्टिस अच्छी है वो तो कर देगा, लेकिन जिसको नहीं पता है इसे कैसे सॉल्व करना है जल्दी से जल्दी, तो वो नहीं कर पाएगा। तो उसके लिए एक ट्रिक है ये वाली, इससे आप बहुत जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस ट्रिक को अच्छे से सीख लीजिए। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, देखिए तीन की पावर कितनी बड़ी पावर दी गई है। तीन की पावर दोस्तों कितनी है यहाँ पर, वन नाइन एट नाइन। पावर आपकी क्या है, विषम है। बस आपको ये देखना पावर विषम है या सम है। पावर विषम है तो एक लेंगे या फिर तीन लेंगे। तो तीन की पावर पहले एक ले लेंगे तो तीन ही रहेगा, सात से डिवाइड करेंगे तो नहीं जाएगा, तो क्या करेंगे, तीन की पावर तीन ले लेंगे। ठीक है, तीन की पावर तीन ले लेंगे, कितना हो जाएगा, तीन का क्यू हो गया, तो तीन का क्यू कितना होता है, सत्ताईस होता है। तीन का क्यू कितना होता है दोस्तों, सत्ताईस होता है। अब सत्ताईस को सात से डिवाइड करके देखेंगे कितनी बारी कटेगा, सात या इक्कीस कट जाएगा, इक्कीस कटेगा, शेष कितना बचेगा, छः बचेगा। यही क्या हो जाएगा आपका शेष हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह के सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं Number System के, तो आप दोस्तों तीन सेकंड में सॉल्व कर देंगे। इसमें दोस्तों थोड़े डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, वो भी देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो की पावर इकहत्तर प्लस दो की पावर बहत्तर प्लस दो की पावर तिहत्तर दो की पावर चौहत्तर विभाजित है, मतलब किससे विभाजित है। तो देखिए ये सब में से क्या हो जाएगा आपका, दो की पावर इकहत्तर कॉमन आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, दो की पावर इकहत्तर कॉमन आ जाएगा, इसमें से दो की पावर इकहत्तर सब में है तो कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ कितना बचेगा, एक बचेगा, प्लस यहाँ दो की पावर कितना बचेगा, एक बचेगा, यहाँ दो की पावर कितना बचेगा, इकहत्तर चला जाएगा तो दो की पावर दो बचेगा, और यहाँ दो की पावर तीन बचा चला जाएगा, इकहत्तर चल इकहत्तर चला जाएगा तो तीन बचेगा। ये कितना हो गया, दो की पावर इकहत्तर। ठीक है दोस्तों, इसको कर लेंगे वन प्लस दो एक कम दो ही हो जाएगा, दो का चार हो जाएगा यहाँ पे, और दो का क्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, आठ हो जाएगा। ठीक है, ये हो रहा है दो की पावर इकहत्तर। मल्टीप्लाई में इसको सबको जोड़ देंगे, आठ और चार बारह, बारह दो चौदह और एक कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। तो पंद्रह का दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इससे कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। अब इस तीस को जो संख्या काट देगी ऑप्शन में वही आपका आंसर हो जाएगा। तो तीस को कौन सी संख्या काट देगी, दस काट देगी, दस ही क्या है दोस्तों आपका आंसर है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो कंफ्यूज मत होना, आप बड़ी आसानी से उन्हें सॉल्व कर सकते हैं यदि आपको तरीका पता है तो। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं तो थोड़ा और डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है तेईस की पावर तीन प्लस इकतीस की पावर तीन को चौवन से भाग दिया जाए तो शेष पर क्या बचेगा। ठीक है दोस्तों, आपको ट्रिक वही है, तेईस की पावर तीन है प्लस इकतीस की पावर तीन है, घात क्या है दोस्तों आपकी, विषम है, घात क्या है, विषम है। तो तेईस की पावर कितना लेंगे, पहले एक लेंगे, तेईस की पावर एक, तेईस ही रहेगा, प्लस इकतीस की पावर एक लेंगे तो इकतीस रहेगा, प्लस दे रखा है बीच में जोड़ दीजिए, एक और तीन कितना हो जाएगा चार, और तीन और दो कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, चौवन हो गया। चौवन से ही आपको क्या देना है, भाग देना, तो चौवन को भाग देंगे एक बार कट जाएगा, तो रिमाइंडर आपका क्या बचेगा, जीरो बचेगा, तो जीरो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है उन्नीस की पावर पाँच प्लस इक्कीस की पावर पाँच से विभाजित है, मतलब किससे विभाजित है, केवल दस से, या दस और बीस दोनों से, या फिर केवल बीस से, या ना दस से डिवाइड होगी ना ही बीस से। तो चेक कर लेते हैं। देखिए उन्नीस की पावर यहाँ पर पाँच है प्लस है इक्कीस की पावर यहाँ पर पाँच है, घात विषम है तो एक ले लेंगे पहले तो उन्नीस ही रहेगा, यहाँ भी एक ले लेंगे पहले तो इक्कीस ही रहेगा। ठीक है, दोनों को प्लस कर दीजिए, नौ एक दस हो जाएगा, कैरी का वन और वन टू, मतलब कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा, इनको प्लस किया तो चालीस। अब देखिए चालीस किससे डिवाइड हो सकता है, दस से डिवाइड हो जाएगा और बीस से भी डिवाइड हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, दस और बीस दोनों से डिवाइड हो जाएगा चालीस, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, बीस चालीस आपका दस से भी डिवाइड हो जाएगा और बीस से, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, दस और बीस दोनों। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है यदि सत्रह की पावर इकतालीस प्लस उनतीस की पावर इकतालीस, कितना, सत्रह की पावर इकतालीस प्लस उनतीस की पावर इकतालीस। ठीक है दोस्तों, घात आपकी विषम है, ठीक है, तो क्या करना है, एक लेना है और तीन लेना है। तो सबसे पहले एक ले लेंगे, तो यहाँ पर कितना रहेगा, सत्रह ही रहेगा, और यहाँ पर कितना रहेगा, उनतीस ही रहेगा, जोड़ दीजिए। ठीक है दोस्तों, दोनों को जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा, दोनों को जोड़ने से छियालीस आ जाएगा। डिवाइड कितने से किया गया, तेईस से भाग देने पर, तो तेईस से भाग दे दीजिए, इसमें तेईस से भाग दे देंगे, दो बारी चला जाएगा, तो कितना शेषफल बचेगा दोस्तों, तो इसका आंसर भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि पूरा पूरा कट गया तो रिमाइंडर हमारा कुछ भी नहीं बचा, तो जीरो रिमाइंडर बचा, तो जीरो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ को दोस्तों इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं बचा होगा। दोस्तों जो Number System के घात वाले क्वेश्चन होते हैं वो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिए हैं। दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगा तो दोस्तों में शेयर कीजिए, यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।